हेलो फ्रेंड्स, मेरे channel free astrology and palm reading में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज इस अड़तीस वर्षीय पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे और इनके सवालों का जवाब देंगे। सबसे पहली चीज़ मैं बता दूँ, इनका जो क्वेश्चन है वो सबसे पहला क्वेश्चन ये है कि अभी मैं घर लेना चाह रहा हूँ, क्या वो योग बन रहे हैं हमारे पाम पे और क्या मैं ले सकता हूँ? ठीक है, पहले चीज़, अभी ये कोई घर परचेज़ करना चाहते हैं, अभी पुराना मकान में कहीं रहते थे तो उसको सेल आउट करके कोई नया घर लेना चाहते हैं, तो क्या उसके योग इनके पाम पे दिख रहे हैं, वो आइए देखते हैं। पहले चीज़। दूसरी इनका दूसरा इनका क्वेश्चन था कि पारिवारिक टेंशन चल रही है और काफ़ी डिप्रेस हो इस वजह से, तो क्या कब से स्थितियाँ सुधरेंगी। तीसरा है कि गारमेंट्स का बिजनेस करता हूँ तो इसके उपरांत कुछ और अच्छा बिजनेस कर सकता हूँ या फिर इसी में रहूँ या फिर कोई और करूँ, जैसा आप बताओ। ठीक है, एक इन्होंने मुझसे एक सजेशन मांगा। ठीक है, तो आइए सबसे पहला इनका क्वेश्चन देखते हैं कि ये बोल रहे हैं कि मैं अभी घर लेना चाह रहा हूँ, तो इनकी एज जो है वो थर्टी वर्ष के अराउंड है, थर्टी एट वर्ष के अराउंड है, सॉरी। तो थर्टी एट वर्ष में ये देख लो आप, ये यहाँ पर इनका लक लाइन है, यहाँ पर देखो एक ट्रायंगल नुमा आकृति है, तो ये दर्शाता है कि ऐसे लोग उस समय प्रॉपर्टी तो ज़रूर बनाते हैं। तो जी हाँ, इनके पाप पे भी हंड्रेड परसेंट योग आ रहे हैं कि आप एक्सपेंस करोगे, क्योंकि एक्सपेंस की लाइन है, इनके लक लाइन से चल रही है। ये देखिए एक एक्सपेंस की लाइन है, सॉरी मैं आपको ठीक से दिखाता हूँ, ये एक्सपेंस की लाइन है। ठीक है, यहाँ पर ये जो लाइनें आपको दिख रही होंगी, तो और यहाँ पर भी ट्रायंगल नुमा आकृति बना दी, तो घर लेने के प्रबल चांसेस हैं आपके पाम पे सर, आप घर लेने के योग भी बन रहे हैं और एक्सपेंस मतलब आप पॉजिटिव एक्सपेंस, जब इस बीच में कोई लाइनें बनी और ट्रायंगल का फॉर्मेशन, तो इंसान पॉजिटिव एक्सपेंस करता है, तो आप लक लाइन के साथ एक लाइन है तो आप पॉजिटिव एक्सपेंस कर सकते हो, तो घर मकान लेने के समय ठीक है और योग बन रहे हैं। आप नहीं भी चाहोगे फिर भी आपके वो घर मकान तो ज़रूर होंगे। उसके बाद जीवन क्यों ख़राब चल रहा है, इनका एक और जाना था, अभी इनका लाइफ बहुत ख़राब चल रहा है। ठीक है, ये कहीं इन्वेस्ट कर रहे हैं तो पैसे जा रहे हैं, पैसे आ नहीं रहे, ठीक है, मतलब एक किसी बिजनेस में इन्होंने लगाया है, तो उसका मैं रीज़न बताता हूँ। पिछले दो साल से ये बहुत गहरा राहु लाइन आप अगर देख पा रहे हो तो बहुत डार्क राहु लाइन इनके अड़तीस वर्ष के एज में, सैंतीस से अड़तीस वर्ष के एज में काट दी, तो ये समय इनका काफ़ी ख़राब बीत रहा होगा। फिर उसके बाद बहुत अच्छा जीवन रेखा इनके लाइफ में चला, फिर एक लगभग चौवालीस के एज में काटा, तो लगभग चौवालीस पैंतालीस के एज में ये काटा। तो ये जो राहु लाइन है, ये राहु लाइन का मतलब ये है कि आपका काम नहीं होगा, आपको भ्रम में रखेगा। राहु कहीं ना कहीं भ्रमित भी इंसान को रखता है, तो वैसे इंसान हो सकता है कि भ्रमित रहे और कुछ ऐसे डिसीजंस आपने अपने लाइफ के लिए लिए होंगे जिसके वजह से आपको परेशानी का सामना करना पड़े। और ये राहु लाइन नाकामयाबी ये एक टाइप से दर्शाता है कि ऐसे इंसान कुछ कितना भी ट्राई कर लेना तो वो कहीं ना कहीं उनको जो सब रिजल्टेंट उनके हाथ में आता है वो नाकामयाबी की ही रिजल्टेंट आती है। तो इसी वजह से सर आप परेशान हैं इस राहु लाइन की वजह से, तो टेंशन मत करिए, इसके बाद का जो आपके लाइफ में समय आएगा वो काफ़ी अच्छा दिख रहा है मुझे, क्योंकि जीवन रेखा काफ़ी स्मूथ चली है इसके बाद से, तो वो अच्छा समय आपके लाइफ में प्रतीत होता हुआ मुझे दिख रहा है।
फिर तीसरा क्वेश्चन था पारिवारिक टेंशन क्यों चल रही है, तो आप इनके शुक्र को गौर से देखें, जैसा इनका पाम है, जैसा इनका पाम में स्ट्रेंथ है, तो शुक्र एक प्रपोर्शन यहाँ से हल्का आपको दबा हुआ फील होगा, तो और यहाँ से उठा हुआ, तो शुक्र इनका मीडियम है, लेकिन यहाँ से दबा हुआ रहने के बाद और कुछ लाइनें आपको दिख रही होंगी जो कि एकदम प्रबल लाइनें हैं जो कि काटी हुई है, तो ये कहीं ना कहीं फैमिली टेंशन दर्शाती है, पहली चीज़। दूसरी, बृहस्पति भी इनका मीडियम है, बहुत हाई क्वालिटी का बृहस्पति भी नहीं है, यहाँ से भी हल्का दबा हुआ है और इधर से भी आपको फील होगा दबा हुआ है। तो जब ये दोनों मेरे हिसाब से बैलेंसिंग नहीं है, लेकिन मीडियम में है तो इनकी शादी तो हुई, सेकेंडरी ये बैलेंसिंग नहीं है तो अभी मतभेद किसी ना किसी प्रकार की चल रही है। तो मेन मतभेद जो इनका होगा, जैसा इनका शुक्र का अवस्था है, वो मेन मतभेद ये होगा कि इनको समझने में लोग बाग गलती कर जाएंगे। ये पहली बात तो ऐसा क्यों होगा, ये भी मैं आपको दिखाता हूँ इनके पाम से। ये आप देखो, इनका बुध फिंगर छोटा रह रहा है, तो ये अपनी भावनाओं को व्यक्त करेंगे नहीं लोगों के पास। जो भी दिल में बातें होंगी, जो भी दिल में भावनाएं होंगी इनकी, जो भी ये एक दूसरे को शेयर करना चाहे वो तो करने में ये पहले से असमर्थ रहेंगे, या अपने किसी वजह से वो नहीं बताना चाहे, या फिर उनकी टेंडेंसी ही नहीं रहेगी, क्योंकि जब बुध फिंगर छोटा हो तो इंसान अपनी भावनाओं को व्यक्त नहीं कर सकता सही तरीके से। तो ये तीन वजह से इनका जुपिटर और इनका शुक्र कहीं ना कहीं थोड़ा सा अनबैलेंस अवस्था में है, और तीसरा इनका बुध फिंगर, इस वजह से इनके जीवन में भी पारिवारिक कला कचकच की स्थिति बनी हुई है। और समय भी इनका विपरीत है। चौथा ये भी इंडिकेशन आ गया कि सब चीज़ ठीक रहने के बाद भी अगर आपका समय खराब है तो कहीं ना कहीं इंडिकेशंस तो आते हैं कि आपके जीवन में परेशानी का कोई ना कोई सब्जेक्ट बन सकता है। मतलब परेशानी किसी ना किसी किसी ना किसी द्वारा आपके साथ वो परेशानी देखने को मिल सकती है उस पीरियड में, उस टाइम पीरियड में। तो इनके पाम पे दो तीन चीज़ ऐसे दिखी मुझे जिस वजह से आपको समय की स्थिति चल रही है, लेकिन आगे चल के वो स्थिति सुधरेंगे भी ज़रूर, क्योंकि उसके भी एक संभावना है। वो मैं जब जुपिटर पे आता हूँ तो मैं आपको एग्जैक्टली बताता हूँ। तो ये कहीं ना कहीं एक नेगेटिव चीज़ ही है, ये बुध फिंगर जो है। अब इनका तीसरा क्वेश्चन था गारमेंट्स का। जैसा इनका शुक्र है और जैसे इनके पाम पे खूबसूरत लाइन है, देखिए सब लाइन जो मेजर बेसिक लाइन है वो काफ़ी खूबसूरत है। हार्ट लाइन हो गया, माइंड लाइन हो गया और जीवन रेखा हो गया, ये काफ़ी खूबसूरत अवस्था में बैठा हुआ है। तो इसके अकॉर्डिंगली हम मैं हंड्रेड परसेंट कह सकता हूँ कि आप में एक जो बेसिक चीज़, देखिए ये चीज़ सब चीज़ें बेसिक है। क्या बेसिक है? जीवन रेखा, आपके जीवन के पावर को दिखाया, सेकेंडरी माइंड रेखा, आपके दिमाग की क्षमता को दिखाया और हार्ट लाइन। तो ये तीनों जब बैलेंसिंग अवस्था में बैठे और साथ साथ भाग्य लाइन का भी साथ है, तो ऐसे लोग कोई भी दिमाग से जुड़ा हुआ काम कर सकते हैं। पहले चीज़ ऐसे ये कर रहे हैं गारमेंट्स के से रिलेटेड काम, तो कहीं ना कहीं शुक्र उसका प्रधानता लिए हुए रहता है, कहीं ना कहीं शुक्र के ही क्षेत्र को वो दर्शाता है। तो इनके पाम पे आप देखो तो इनके सब सारे ग्रह जैसे व्यवस्था में बैठे हो, वो मैं जब ग्रह पे आता हूँ तो पर्सनली बताता हूँ एक एक करके, लेकिन आपके शुक्र आपको थोड़ा ब्रॉड दिखेगा इनके पाम पे, थोड़ा उभरा हुआ, क्योंकि इनका पाम पतला है और पतला रहने के बाद इतना भी स्ट्रांग है तो ये मीडियम में तो है। तो गारमेंट्स का और कपड़ों का, इन दोनों का बिजनेस इनके लिए सुटेबल रहेगा मेरे हिसाब से, ठीक है। ये ये बिजनेस आराम से कर सकते हैं।
अब इनके पाम पे, अब मैं चलता हूँ इनके पाम के जनरल एनालिसिस की तरफ। आइए देखते हैं और बहुत सी चीज़ें क्लियर होंगी इनके पाम से जो भी। और मैं एक चीज़ आपको और बताना चाहूँगा प्यारे दोस्तों, मैं नेगेटिव बातें इसलिए बताता हूँ क्योंकि अगर आप नेगेटिव बातों नहीं नहीं सुनोगे तो आप उसको पॉजिटिव में कन्वर्ट कैसे कर पाओगे। पता चलेगा बराई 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 मैं तारीफ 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 आपका कर दूँ, पता चलेगा बाद में पता चले कि मेरे में तो ये नेगेटिव था। तो अभी मैं कोशिश करता हूँ लोगों को उसकी नेगेटिविटी को बताने में, ताकि उसको दूर करने में मदद हो और वो लोग नेगेटिविटी को दूर करके पॉजिटिविटी को ला पाए, जिसकी वजह से उनके जीवन में जो तकलीफें हैं उसके परसेंटेज में थोड़ी कमी आए। इसी वजह से मैं नेगेटिव चीज़ें लोगों को बताना प्रीफर करता हूँ, कोशिश करता हूँ जो नेगेटिव चीज़ें हैं पहले उसको निकाल के बताऊँ लोगों को। अब इनके पाम पे मैं देखूँ, एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ, इनके पाम के फिंगर की लेंथ को आप देखो तो जुपिटर फिंगर बैंड कर रही है। तो जब ऐसी जुपिटर फिंगर बैंड करे और जुपिटर पर कुछ, ये देखिए ये गुरु वलय का फॉर्मेशन है, कुछ ऐसे फॉर्मेशंस आए तो हंड्रेड परसेंट ऐसे लोग धार्मिक होते हैं, धार्मिक आस्था रहती है और ऐसे लोग को दान दक्षिणा करने में भी काफ़ी इंटरेस्ट होता है और ऐसे लोग बड़े की सम्मान हमेशा करते हैं। ठीक है, अब जुपिटर फिंगर के बाद इनकी सैटर्न की बात आती है। तो सैटर्न फिंगर और सूर्य फिंगर का झुकाव एक दूसरे की तरफ है। तो ये मैं बार बार कहता हूँ, ये दिखाता है कि ऐसे लोग काफ़ी कैलकुलेशन में स्ट्रांग होते हैं। अगर उन्होंने पढ़ाई नहीं भी की हो किसी वजह से, किसी फैमिली टेंशन और समय की वजह से, फिर भी ऐसे लोग की जो मैथमेटिक्स होती है वो काफ़ी स्ट्रांग होती है। मैंने इनसे पूछा, फ़ोन पे हमारी बात हुई, कन्वर्सेशन हुई, तो मैंने इनसे पूछा कि क्या आपने, आपका मैथमेटिक्स स्ट्रांग है? तो इन्होंने कहा जी हाँ, मैं तो लाखों की गुना मिनटों में कर लेता हूँ, मुझे तो कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता। लोग वहाँ कैलकुलेटर लेते हैं, मैं तो हाथ से ही कर लेता हूँ, मुझे हाथ से भी करना पसंद है। क्योंकि मैं बार बार बताता हूँ कि ऐसे जब कोई अवस्था बनी रहे तो हंड्रेड परसेंट ऐसे लोग को मैथमेटिक्स कैलकुलेशन की समझ बहुत अच्छी होती है। ये तो एक बात हो गई। दूसरी बात, सैटर्न फिंगर सूर्य की तरफ बैंड की हुई है, तो मेहनती काफ़ी होते हैं। सूर्य क्या दिखाता है? मान सम्मान जस। और सैटर्न जब सूर्य की तरफ हल्का शिफ्ट करे सैटर्न का फिंगर, तो हंड्रेड परसेंट आप समझ लो ऐसे लोग अपने मेहनत के दम पर लाइफ में मान सम्मान जस की प्राप्ति जरूर करते हैं। फिर तीसरी इनकी सन फिंगर आप देखो, सन फिंगर काफ़ी बड़ी है, तो एक बहुत हिम्मती नेचर रहता है। हिम्मती किस सेंस में होगा कि ऐसे लोग के पास अगर पाँच सौ रुपये है ना, तो ये लोग पाँच हज़ार का काम कर सकते हैं। मतलब इस अमाउंट नहीं देखते, बस अपना काम देखते हैं। इट मीन्स कि ऐसे लोग इतनी हिम्मती होते हैं ना कि रिस्क लेने से पीछे नहीं हटते। कभी कभी थोड़ा सा ये परेशानी भी कर जाता है, ओवर कॉन्फिडेंस कभी कभी थोड़ा परेशानी भी कर जाता है, क्योंकि सूर्य फिंगर ज़्यादा बड़ी रह रही है और इनको अपने कैलकुलेशन पर काफ़ी भरोसा होता है ऐसे लोगों को। लेकिन समय तो एक जैसा जीवन पे नहीं रहता ना, इस वजह से ये थोड़ा सा मैं नेगेटिव सेंस पे भी लेता हूँ कि ज़्यादा बड़ा होने के बाद और सैटर्न की तरफ बैंड करने के बाद ऐसे लोग को अपने ऊपर काफ़ी भरोसा होता है कि मैं कुछ भी कर सकता हूँ। इस वजह से कभी कभार ओवर कॉन्फिडेंस का शिकार होकर ऐसे कुछ डिसीजंस लाइफ में ले लेते हैं जिस वजह से उनको परेशानी का सामना करना पड़ता है। तो मैं कोशिश, मैं इनको बताता हूँ कि आप एक काम करो, आप कभी भी कोई डिसीजन लो तो काफ़ी सोच विचार समझ के लो। अब उसके बाद और ये कि दो इंडिकेशन आए कि इनके काम हड़बड़ी में इसलिए होगी कि इनका पाप देख लीजिए आप और इनके फिंगर के लेंथ देख लीजिए। जब पाम से फिंगर की लेंथ छोटी हो तो ऐसे लोग का डिसीजन जो होता है हमेशा हड़बड़ी में होता है। ये लोग काफ़ी जल्दीबाजी में रहते हैं अपने लाइफ में।
फिर इनके पाम पे मैं बात करूँ तो इनके फिंगर पर कुछ ऐसे इंडिकेशंस बने हुए हैं, आप देख लो, खड़ी लाइनें तो ये खड़ी लाइनें प्योर इंडिकेट करती है कैसे लोग काफ़ी मिलनसार भावना होती है और दया रहती है, ऐसे लोगों में दया काफ़ी देखी गई है। ऐसे लोग किसी दूसरे को भी तकलीफ में देखेंगे ना तो उनको लगेगा कि मेरी कोई तकलीफ है, मैं जहाँ तक हो इसका मदद करूँ, ठीक है। ऐसी इंडिकेशंस, ऐसे इन लोग के भावनाएँ रहती है। फिर मैं एक चीज़ आपको दिखाऊँ, इनका सेकेंड पूर्वा जो है, इनका सेकेंड पूर्वा जो सब सारे फिंगर का है, आप ठीक से देखो तो ये आपको फील होगा कि पहले पूर्वे और सेकंड पूर्वे में लगभग बराबर का डिस्टेंस है। तो जब ऐसी कोई अवस्था किन्हीं के भी पाम पे बनी हो तो आप हंड्रेड परसेंट कह दो कि ऐसे लोग सबसे पहली चीज़ अपने जीवन में स्टार्टिंग फेज जो उनका होता है वो थोड़ा तकलीफ देह होता है, लेकिन जैसे जैसे लाइफ में आगे बढ़ते हैं वैसे वैसे अपने मुकाम की तरफ लक्ष्य केंद्रित करते हैं, क्योंकि सेकंड पूर्वा दिखाता है कि सम्मान को, और सेकंड पूर्वा दिखाता है कि वो कितने मेहनती होंगे, सॉरी वो कितने मेहनती होंगे, वो मेहनत करके वो जीवन में आगे बढ़ेंगे। फर्स्ट पूर्वा मेरे हिसाब से, अब और लोगों के हिसाब की बात मैं नहीं करता, मैं अपने पर्सनली हिसाब से, मेरे हिसाब से फर्स्ट पूर्वा रिप्रेजेंट करता है कि ऐसे लोग कहीं ना कहीं लॉजिकल पर्सनैलिटी भी ऐसे लोगों को काफ़ी अच्छी देखी गई। ऐसे लोग लॉजिक से काम करते हैं और इस उस लॉजिक के आधार पर जीवन में असीम ऊंचाइयों को पाते हैं। लेकिन जब दोनों की डिस्टेंस बराबर हो तो लॉजिक प्लस मेहनत दोनों की इनमें इनके पाम पे कंडीशन दिख रही है दोनों की। और मैं एक चीज़ आप लोग को और बताना चाहूँगा कि ये जो मैं प्रेडिक्शन करता हूँ पाम की, वो अपने सालों के एक्सपीरियंस के आधार पे करता हूँ। थ्योरी अपने जगह है लेकिन हमारा पर्सनल एक्सपीरियंस अपने जगह, क्योंकि ये अथाह सागर है, एस्ट्रोलॉजी पामिस्ट्री ये अथाह सागर है, ठीक है। इसमें अगर आप एक बार गोता लगा दोगे ना तो फिर आपको पता नहीं कहाँ और है कहाँ अंत है, ठीक है, कहाँ और है और कहाँ छोड़ है, ये आपको पता नहीं चलेगा। तो इसी वजह से मैं जो भी प्रेडिक्शन करता हूँ अपने एक्सपीरियंस के आधार पे करता हूँ। अगर आप लोग किसी प्रकार के कहीं भी डाउट्स हो, क्योंकि आप लोग कोई बहुत से लर्नर भी हमारी वीडियो देख रहे होंगे, बहुत से एस्ट्रोलॉजर भी हो सकता है देख रहे हो, तो अगर आप लोगों को किसी प्रकार की डाउट्स हो कि ये ऐसा क्यों बोल रहे हैं, मेरे को कुछ और चीज़ें इस, इस विषय में पता है, तो मेरे साथ पर्सनली कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, पूछ सकते हैं कि आपने ऐसा क्यों कहा। मैं उनको पर्सनली लॉजिकली इस बात को समझाऊंगा, इस बात की मैं गारंटी लेता हूँ, मैं लॉजिक से समझाऊंगा और आपको हमारी बात ज़रूर समझ में आएगी। अब मैं इनके पाँव पे बुद्ध फिंगर को देखूँ तो बुद्ध फिंगर देखिए छोटा रह रहा है। तो ऐसे में सबसे पहली चीज़ क्या होती है कि ऐसे लोग अपनी भावनाओं को व्यक्त नहीं कर सकते। सेकेंड बात क्या होती है, डिसीजन मेकर मेकिंग में हमेशा गलतियां होती है, प्रायः गलतियां देखी गई है ऐसे लोगों के लाइफ में, कभी-कभी सही भी हो जाती है, लेकिन डिसीजन मेकर तो ये सही नहीं होते। ये चीज़ तो मुझे दिखती है, ये चीज़ तो मैं कह सकता हूँ। अब एक चीज़ पे पामिस्ट्री तो होती नहीं, तो एक चीज़ के विषय में बताना थोड़ा सा अनुचित बात है कि मैं एक चीज़ बुद्ध फिंगर से मैं पूरे लाइफ के विषय में बता दूँ तो वो तो नहीं होगा, लेकिन कभी कभार इसका भी फल जीवन पर देखने को ज़रूर मिलता है। अगर आपके शरीर में कोई चीज़ है, मान लो आपके शरीर में कोई बीमारी है, तो उसका इफेक्ट भी हल्का फुल्का झेलना तो पड़ेगा ना। अब आपकी हिम्मत बहुत है, आपकी वील पावर बहुत अच्छी है, तो आप उसको झेल लोगे, नहीं रहोगी तो उसमें परेशान हो जाओगे, बात वही है। तो कहीं ना कहीं इसके इफेक्ट भी कभी ना कभी जीवन पे आएंगे। और अपनी भावनाओं को व्यक्त करने में परेशानी आ गई, जैसा मैंने पहले भी बताया कि ऐसे लोग अपनी भावनाओं को व्यक्त करने में थोड़े से हिचकिचाते हैं, नहीं बताना चाहते लोगों को, नहीं शेयर करना चाहते, वो इनकी मानसिकता होती है।
अब इनके पाम पे मैं देखूँ इनके पाम की चौड़ाई, तो इनका पाम जो आपको दिखेगा, इनका पाम आपको स्क्वायरिस दिखेगा, स्क्वायर। तो मैं जैसा मैंने पहले भी बताया, स्क्वायरिस पाम रहने से इंसान मेहनती होता है, काफ़ी अच्छी मेहनत करता है और बड़े-बड़े अधिकारियों और अच्छे बड़े-बड़े बिल्डर्स के पाम पे स्क्वायर पाम ही देखा गया है। तो ऐसे अवस्था में इनके पाम पे भी स्क्वायर है, तो ऐसे लोग एक लक्ष्य, इनके, इनके पर जो एक सबसे बेहतरीन डिसीजन, बेहतरीन डिसीजन मैं लेता हूँ और देखा भी गया है कि ऐसे लोग अपने लक्ष्य के प्रति काफ़ी केंद्रित रहते हैं। ये चीज़ बहुत बड़ी चीज़ है, मतलब इनका काम हो ना तो फिर ये दूसरे का सोचेंगे भी नहीं, पूछेंगे भी नहीं, अपना काम में बस काम में लगे रहो। अगर इनके, इनके लाइफ में काम कोई होगा तो उस टाइम, उस पीरियड में, कोई भी पीरियड में। फिर मैं अब बात करता हूँ इनके जुपिटर पर। तो इनका जुपिटर आप देखो तो जुपिटर मीडियम अवस्था में इनके बैठा हुआ है। तो मीडियम जुपिटर एक बैलेंसिंग पर्सनालिटी रिप्रेजेंट करता है। ऐसे लोग बैलेंस्ड होते हैं अपने लाइफ को लेके, बैलेंसिंग पर्सनालिटी रहती है। और चूँकि जुपिटर का हल्का सा दबाव इधर भी है और इधर साइड भी है, तो ऐसे अवस्था में फैमिली टेंशन रहेगी, अनबन की स्थितियाँ बनती है, क्योंकि जुपिटर रिप्रेजेंट करता है, जुपिटर शुक्र और चंद्रमा, ये रिप्रेजेंट कहीं ना कहीं आपके दाम्पत्य जीवन के सुख को भी करता है, तो इसमें भी थोड़ी बहुत परेशानी आ सकती है। तो मैंने कहा कि इनकी स्थितियाँ सुधरेंगी, इसकी इंडिकेशन देखिए बन रही है। ये क्रॉस, ये क्रॉस दो चीज़ें देता है मेरे अकॉर्डिंगली। पहले चीज़ क्या देगा ये क्रॉस, पहला चीज़ ये देगा कि ऐसे लोग की जो सिक्स सेंस होती है वो काफ़ी प्रबल होती है। ऐसे लोग को जो पूर्वाभास, आपने जरूर ये वर्ड सुना होगा, पूर्वाभास, मतलब कि मैं ये करूँगा ना तो हो सकता है कि मुझे नुकसान का सामना करना पड़े, या हो सकता है कि मेरे साथ कुछ गलत हो जाए, कुछ अनहोनी हो जाए। तो ऐसे लोगों का पूर्वाभास तो होता है। अगर इसके इस स्क्वायर, इस क्रॉस के साथ बुध फिंगर की लेंथ अच्छी हो जाती ना, तो ऐसे लोग हंड्रेड परसेंट कभी लॉस में रहते ही नहीं। तो इनका लॉस का जो इंडिकेशन है वो बुध है कहीं ना कहीं, और स्क्वायर कहीं ना कहीं इनको पूर्वाभास जरूर देगा। मैंने इनसे कंफर्म किया, ये बात मैंने पूछी इनसे कि आप मुझे, मैंने पर्सनली ये बात मतलब फोकस करके पूछा कि आप एक चीज़ बताओ कि आपको ऐसा कोई फील होता है कि आपको पूर्वाभास की एक संभाव संभावनाएं जगती है। ऐसा मैं सब पाम पे नहीं बोलता, लेकिन जो एग्जैक्ट क्रॉस बन रहा है तो ये एक समस्या है, ये एक सॉरी ये एक जो अच्छी चीज़ है ये डेवलप करती है अपने अंदर। तो मैं कहूँगा कि कम से कम अपने अंदर के से जो आपको कुछ आवाज़ें आ रही है तो पहले उसको सुनो और कोशिश करो कि मैं उस पर काम करूँ। फिर इनके फिंगर के बीच आप काफ़ी डिस्टेंस देख पा रहे होंगे, तो ये खर्चीला नेचर इंडिकेट करता है। ये अपना अकाउंट नहीं देखेंगे, ये अपना पर्स नहीं देखेंगे, खर्चा करने का बात आएगा तो कर देंगे, बाद में फिर सोचेंगे कि मैंने तो कर दिया, अब मैं कैसे चलूँ। तो ये एक चीज़ है, ये एक नेगेटिव चीज़ है, इसको आप थोड़ा सा आप कंट्रोल करो अपने ऊपर। फिर मैं इनके पाप पे देखो गुरु बल है, तो गुरु बल धार्मिक आस्था दिखाता है और साथ साथ पैसे भी दिखाता है कि लाइफ में पैसे आएंगे, और ऐसा गुरु बल रहे तो इंसान धर्म के प्रति थोड़ा सा आस्थावान तो रहता है। तो मैंने कहा कि इनकी फैमिली कंडीशन सुधरने की संभावनाएं जत रही है, क्योंकि ये देखो आप, ये जो क्रॉस बन रहा है ना, इस क्रॉस से संभावना ये है कि जुपिटर के जो नेगेटिविटी है उसको दूर करने में काफ़ी सहायक होता है। तो इसकी अवस्था में जुपिटर आपको नेगेटिविटी दिया, हल्की फुल्की दाम्पत्य जीवन के सुख में थोड़ी बहुत कमी, तो इसकी नेगेटिविटी को दूर करने में ये सहायक होगा, काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो इसलिए मैंने कहा कि आगे चल के भी स्थितियाँ सुधरेंगी और जीवन रेखे पर भी, रेखा पर भी कुछ अच्छे इंडिकेशंस आ रहे हैं, जैसे प्रबल अच्छी तरीके से चल रही है और लक लाइन का भी अच्छा साथ है, तो स्थितियाँ सुधरने के चांसेस है।
फिर मैं अब बात करूँ तो इनके सैटर्न फिंगर, सैटर्न माउंट पर, सैटर्न माउंट यहाँ से दबा हुआ तो जैसा मैंने बताया कि तीन चार चीज़ों से दिख रही है कि ऐसे लोग काफ़ी मेहनती होते हैं, मेहनत के प्रति दिन को दिन नहीं, रात को रात नहीं देखेंगे। आलस्य नाम की चीज़ ही नहीं होती। आलस्य क्या होता है, इन्होंने कभी आज तक सीखा ही नहीं, कभी आज तक जाना ही नहीं इन्होंने। और आप देखो तो इनके सूर्य माउंट को, तो इनका सूर्य का जो माउंट का झुकाव है वो कहीं ना कहीं बुध पर है और सैटर्न माउंट यहाँ से उभार लिया हुआ तो कब हो सकता है कि ऐसे लोग अगर लोहे लक्कड़ का भी बिजनेस करें तो काफ़ी अच्छा रहेगा। और ऐसे लोग जब सैटर्न इधर के तरफ शिफ्ट हो जाए, यहाँ पर बन जाए, इस बीच में बन जाए, इस फिंगर दोनों फिंगर के बीच में, तो ऐसे में ऐसे लोग जो है ना बड़ों की इज्जत करने वाले होते हैं, बड़ों की सम्मान करने वाले होते हैं। ऐसे लोग जल्दी कटु वचन नहीं बोलते, तो कहीं ना कहीं सूर्य की तरफ शिफ्ट कर रही है सैटर्न। तो हाँ, ये थोड़े से इंडिकेशन ये भी है कि थोड़े से असफलता ही दिख रही है जीवन पे फिलहाल के समय। सैटर्न अगर सूर्य की तरफ शिफ्ट करे तो इंसान प्रयास करता है, लेकिन कामयाब होने में थोड़ा सा उसको विलंब लगता है, समय लगता है। तो इसकी स्थितियाँ भी अगर आप प्रयास करो, एक मैं इंडिकेशन, एक मैं उपाय बताऊंगा जिससे काफ़ी हद तक रिलीफ मिलेगा। थोड़े से अभी इनका नाकामयाबी का इंडिकेशन इनके पाम पे ज़्यादा दिख रहा है फिलहाल के समय में, लेकिन ऐसे कुछ और भी योग आ रहे हैं इनके पाम के जो इनका लाइफ आगे का जीवन अच्छा रहेगा। और इसके लिए कुछ रेमेडी मैं इनको ज़रूर देगा, पर्सनली दूंगा, जिससे इसका काफ़ी हद तक इनको रिलीफ मिलेगा, ये हंड्रेड परसेंट तय है। फिर उसके बाद मैं इनके सूर्य को देखूँ तो इनका सूर्य माउंट बुध के सब शिफ्ट किया हुआ, तो कंप्लीट बिजनेसमैन के पाम पे ऐसा चीज़ देखा गया है। सूर्य अगर बुध की तरफ शिफ्ट कर जाए तो बुध बुद्धि का कारक है, सूर्य मान सम्मान जस का कारक है, तो दोनों जब मिल जाए तो इस दोनों की युति दर्शाता है। ऐसे लोग प्योर बिजनेसमैन होते हैं और ऐसे लोगों को बिजनेस से प्यार होता है। देखिए, एक होता है पैशन, एक होता है प्यार, एक होता है लगाव। तो इनको प्यार होता है और इनका पैशन प्यार इनका पैशन में कन्वर्ट कर जाता है। तो ये चीज़ तो बहुत अच्छी चीज़ है, ऐसे लोग बिजनेस ही करना चाहते हैं लाइफ में और बिजनेस में ही तरक्की है कहीं ना कहीं। बुध की माउंट भी प्रबल है तो कम्युनिकेट तो कर लेंगे ऐसे लोग, माउंट प्रबल हो कम्युनिकेट कर लेंगे, फिंगर की वजह से जो नेगेटिविटी है मैंने बताया, लेकिन कम्युनिकेशन तो अच्छी रहेगी, ये चीज़ तो है, ये चीज़ तो तय वाली बात है। फिर मैं इनके पाम पे देखो तो मार्श को, तो इनका जो अपर मार्श है वो अच्छी अवस्था, वेल डेवलप्ड अवस्था में बैठा है, तो एनर्जी जैसी पहली चीज़। दूसरी चीज़ लॉजिकल पर्सनैलिटी रहते हैं, लॉजिक से लोगों की बातों समझाते हैं और समझने में कैपेबल रहते हैं, किसी भी लॉजिक को समझ सकते हैं। इन्होंने ज़्यादा पढ़ी लिखी, ये ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं है, फिर भी इनके मैथमेटिक्स अच्छी और लॉजिक अच्छी होगी, क्योंकि इनके मंगल दिख रही है अच्छी और इनके जो फिंगर है उनकी लेंथ काफ़ी अच्छी दिख रही है। फिर इनके चंद्रमा को देखो, चंद्रमा आप देखो तो यहाँ से आपको फील होगा हल्का सा दबा हुआ है, उतना ज़्यादा उभार नहीं है। ये कर्व चंद्रमा रिप्रेजेंट करता है, ऐसे लोग स्पोर्ट्स पर्सनैलिटी होते हैं, मतलब ऐसे लोग को मेहनत करने में कोई जवाब नहीं है ऐसे लोगों का। मतलब ऐसे लोग सुबह स्पोर्ट्स का हो ना कि ऐसे लोग काफ़ी स्वस्थ रहते हैं जीवन भर, क्योंकि कर्व लिया हुआ चंद्रमा रिप्रेजेंट करता है अपने शरीर पर ऐसे लोग काफ़ी ध्यान देते हैं, अपने अपने स्वास्थ्य है उस पर काफ़ी ज़्यादा सजग रहते हैं और ध्यान देते हैं। लेकिन चंद्रमा इधर बीच से दबा हुआ है तो ऐसा थोड़ा नेगेटिव पर्सनैलिटी, थोड़ा नेगेटिविटी भी इंक्रीज होगी, तो डिप्रेसिव नेचर भी रहेगा, क्योंकि ये भी एक इंडिकेशन आते हैं ऐसे चंद्रमा के बाद कि थोड़ा बहुत इंसान डिप्रेस हो सकता है।
तो इनके शुक्र को आप देखो तो इनका शुक्र जो है, इनका शुक्र यहाँ से दबा हुआ है जैसा मैंने पहले बताया, लेकिन यहाँ से उभार है। तो इनके पाम के हिसाब से शुक्र मीडियम में है। तो ऐसे लोग जो होता है अपनी लाइफ को रोमांटिक तरीके से जीना, मतलब ऐसे लोग काफ़ी रोमांटिक होते हैं। एक चीज़ मैं बता रहा हूँ, इसको गलत सेंस में मत लेना, रोमांटिक अंदाज होता है, मतलब एक मिलनसार भावना होता है, हंसमुख मिजाज होता है, उस टाइप का मिजाज होता है। और कहीं ना कहीं अपने घर के लिए ये लोग हमेशा चाहते हैं कुछ अच्छा करूँ, ठीक है। और उसके बाद इनके शुक्र में ये चीज़ आपको दिखेगा, ये आपको एक स्क्वायर का फॉर्मेशन दिख रहा है। तो ये स्क्वायर दर्शाता है कि ऐसे लोग घर मकान का सुख अच्छा, लग्जरी का सुख अच्छा पाते हैं जीवन में। और कुछ लग्जरी की लाइनें भी बनी हुई है, तो ये लाइन रिप्रेजेंट करते हैं ऐसे लोग अच्छा घर में रहना, अच्छा गाड़ी पे घूमना, अच्छा कपड़ा पहनना, ये सब का काफ़ी शौकीन होते हैं। और स्क्वायर रहने का तो हंड्रेड परसेंट ऐसे लोग दो तीन घर तो बना ही लेते हैं अपने जीवन काल में। और कुछ ऐसे लाइनें बनी हुई रिप्रेजेंट करती है, समय समय पर इनके लाइफ में पैसे आते रहेंगे। और मैं तो इनको कहूँगा कि आप कपड़ों का भी बिजनेस करो, क्योंकि वो भी आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। फिर इनके मंगल को आप देखिए, तो इनका मंगल आपको फील होगा, ये देखिए इनके मंगल पे एक बहुत यूनिक इंडिकेशन है जो है मंगल रेखा। ये रेखा तो मैं पर्सनली बहुत किन्हीं के भी मैंने पाम पे देखता हूँ तो मैं कहता हूँ कि आप एज की टेंशन तो आप ले ही नहीं अपने जीवन में कभी, क्योंकि एज तो आपके काफ़ी अच्छी भगवान ने दे दी है। और जो बहुत भी हेल्थ संबंधी, स्वास्थ्य संबंधी परेशानी आनी, क्योंकि दो दो मंगल रेखा का फॉर्मेशन है, तो ये दोहरा जीवन रेखा का काम करेगा पहली चीज़। और दूसरा, इतनी क्लियर मंगल रेखा इनके पाम पे, ये मुझे काबिल तारीफ लग रही है। मतलब भगवान ने आपको दे दिया, खुश रहो बस आप, ये इतना आप समझ लो कि। और उसके बाद जीवन रेखा भी इतनी खूबसूरत, तो मतलब दीर्घायु हंड्रेड परसेंट। और ये लाइन दर्शाता है कि आपकी लाइफ में परेशानी आएगी, मैं एक चीज़ नहीं बता रहा हूँ, आपकी लाइफ में परेशानी आएगी, ठीक है। तो जितना लोग बाग उस परेशानी को झेलेंगे, कहीं ना कहीं आपको उसको झेलने में ताकत मिलेगा, अंदर से आपको एक सच्चाई मिलेगी, एक ताकत मिलेगी, एक बल मिलेगा। तो ये एक अच्छी चीज़ है और जीवन रेखा के पावर को इंक्रीज करती है। और मंगल पे कुछ एक वरीड की लाइनें भी है, ये सब जो जब ऐसे राहुल लाइन काटे तो ये वरीड की लाइनें भी दर्शाती है कैसे इंसान टेंशन वाला नेचर रहता है, थोड़ा बहुत गुस्सा भी, एग्रेशन भी डेवलप कर रहा है आपके लाइफ पे, ये भी मुझे दिख रही है कि गुस्सा में कुछ मतलब पराक्रमी होते हैं ऐसा लोग, ये लाइन दिखाती है कि ऐसे लोग पराक्रमी होते हैं, कहीं कहीं नेगेटिव पराक्रमी दिख रहे हैं। ऐसे लोग मतलब ऐसा डिसीजन ले लेगा गुस्से में जो इनको बाद में फील होगा कि मैंने क्यों ले लिया, मुझे ये नहीं लेना चाहिए था, बाद में ये अफसोस होगा, ये लाइन का मतलब है। फिर मैं इनके अब जीवन रेखा को देखूँ तो इनका जीवन रेखा देखिए एकदम यहाँ से चला है। जीवन रेखा तो मुझे इतना इतना प्रभावित किया कि मैं बता नहीं सकता, बहुत खूबसूरत एकदम, जैसा जिस पाम इस पाम पे जैसा जीवन रेखा आना चाहिए सेम वैसा ही है। ऐसे लोग तो अगर जीवन रेखा आपके पाम पे अच्छी हो तो ऐसे लोग जीवन के जो खुशियाँ हैं उसको बहुत अच्छे तरीके से जीते हैं और बहुत अच्छे तरीके से झेलते हैं। ये एक बहुत ही अच्छी चीज़ है, बहुत अच्छी जीवन रेखा है, लॉन्ग लिव्ड है, नाइन्टी ईयर्स के अराउंड। लेकिन अब देखिए जीना मरना हमारे हाथ में नहीं, भगवान के हाथ में। लेकिन एक पर्सनल प्रेडिक्शन एक्सपीरियंस के आधार पर कह रहा हूँ कि दस आदमी का मैं ये पाम देखूंगा ना, दस की मैं बात करूँ तो ऐसी जीवन रेखा रहेगी तो वो उसमें नौ आठ तो जरूर नाइन्टी वर्ष जिएंगे। तो एक एक्यूरेसी नाइन्टी नाइन्टी फाइव परसेंट के अराउंड आई, तो वो मैं चीज़ बता रहा हूँ, नाइन्टी नाइन्टी फाइव परसेंट के परसेंट के अराउंड आई।
और इनके जीवन रेखा में आप देखो तो एक इंडिपेंडेंसी के योग आ गए थे ट्वेंटी टू वर्ष के एज से, लेकिन ट्वेंटी टू से ट्वेंटी सिक्स तक कोई एक दबाव दिख रहा था, ये आप देख लो, ठीक है। ये लगभग इनका एज था, सॉरी ये माइंड रेखा पे एज में आता हूँ तो फिर बताता हूँ, ये जब जब बने तो कहीं ना कहीं दबाव दर्शाता है। तो ये एज माइंड रेखा का ही है हमारे अकॉर्डिंगली थर्टी ईयर्स से पहले, और इनका स्टार्टिंग था लगभग ट्वेंटी फोर ट्वेंटी थ्री से। ये थोड़ी बहुत दबाव दिख रही है। अब उस समय स्टार्टिंग फेज में होंगे तो कोई ना कोई प्रकार की प्रेशर से रहती है, ज़्यादा प्रेशर्स लेते हैं उसके बाद तो कोई प्रेशर की दिक्कत नहीं है। फिर उसके बाद जीवन रेखा में एक लाइन काटी थी, ये बहुत राहु लाइन काटी लगभग ट्वेंटी वन वर्ष के एज में, कोई ना कोई परेशानी का सामना इनको ज़रूर करना पड़ा होगा। फिर इनके पाम पे जो एक राहु लाइन काटी, ये तो बहुत प्रबल काटी है थर्टी एट के अराउंड। अभी ये गुजर भी है थर्टी सेवन, इसकी मेरे हिसाब से इसका अवधि डेढ़ से दो वर्ष के अराउंड होनी चाहिए। तो इस इस समय इनका काफ़ी तकलीफ वाला ज़िंदगी गुजर रहा है, ये जैसा बताएं मुझे कि मतलब पैसे कमा रहे हैं, लेकिन राहुल लाइन क्या करता है, भ्रम में रखता है पहली चीज़। दूसरी चीज़ छाया ग्रह है तो अपना नेगेटिव इंपैक्ट तो डालेगा जीवन पर, नेगेटिव, ऐसे लोग नेगेटिव हो जाते हैं पहली चीज़। और ऐसे कोई डिसीजंस ले लेते हैं लाइफ में, चूँकि एक बुद्ध फिंगर से भी दिख रहा था, तो ऐसे कोई डिसीजंस ले लेते हैं जो इनके लिए काफ़ी गलत साबित होते हैं। देखिए कमाने गंवाने में बस छोटा सा डिफरेंस, छोटा सा डिफरेंस है मेरे अकॉर्डिंगली कि आप इन्वेस्ट तो करोगे, तो इन्वेस्टमेंट इन्वेस्ट करोगे तो दस रुपया कमा लो ज़्यादा या दस रुपया कम कमाओ तो डिफरेंस तो वही है, बस एक कॉमन चीज़ तो वही है ना कि आप इन्वेस्ट कर रहे हो। तो बस वही चीज़ है कि इनके लाइफ में ये समय निकल जाएगा। मेरे मेरे को बहुत इंडिकेशन है कि थर्टी एट में निकल जाए, थर्टी नाइन से अच्छे समय आ जाए, क्योंकि उसके बाद इनकी जो लाइफ लाइन है वो काफ़ी अच्छी चली है, काफ़ी अच्छी, बहुत बहुत प्रभावित की है। फिर एक प्रोग्रेस लाइन में लगभग फोर्टी वन के अराउंड, फिर एक फोर्टी फाइव के अराउंड काटी है। तो इसका मैं अभी से एक रेमेडी दूंगा जिससे इनको काफ़ी रिलीफ मिलेगा इसको ठीक करने में, ठीक है। फिर हल्की सी एक काटी है, इसका कोई प्रबलता है नहीं तो इसका मैं इंडिकेशंस नहीं बता पाऊंगा कि बहुत इफेक्ट देगा ही। इस दोनों के लिए तो मैं बता सकता हूँ कि ये दोनों तो आपको परेशान करेगा। इसके लिए मैं आपको रेमेडी दूंगा राहु के लिए, जिसकी वजह से थोड़ी बहुत ठीक होने की आशंकाएं जताई जा सकती है। फिर जीवन रेखा पर ये एक वीनुमा आकृति बना, ये भी दर्शाता है ऐसे लोग को यात्राएं करवाता है लाइफ में, यात्राएं हो सकती है ऐसे लोगों की। फिर आप देख लो कि इनके लाइफ में इनका जो माइंड रेखा है वो चंद्र तक गया है और हल्का सा एक और ब्रांच निकला है, तो दिमाग के काफ़ी तेज, और चंद्र पे जाने के बाद थोड़ी सी इमेजिनेशन इमेजिनेशन क्षमता जो होती है वो भी ऐसे लोग ज़्यादा इमेजिन करने लगते हैं, मतलब ज़्यादा सोचने लगते हैं, ठीक है, करने के मुकाबले। तो ये एक नेगेटिव चीज़ है, तो करो, करने पर ज़्यादा ध्यान दो, क्योंकि करोगे तभी फल मिलेगा। तो ये एक और कभी-कभी होता है ना कि अगर इनके मुताबिक कोई काम ना हो तो इनको गुस्सा आता है, इरिटेशन होता है, क्योंकि चंद्र तक चलेगी माइंड रेखा। और एक चीज़ इस बेनिफिट है, बड़ी माइंड रेखा रहने के बाद दिमाग के काफ़ी हिस्ट पुष्ट होते हैं और दोहरी दोहरी माइंड रेखा काम कर रही है तो काफ़ी अच्छी इफेक्ट दिखा रही है। और माइंड रेखा में कोई दबाव नहीं है, आप देख पा रहे हो कहीं कोई दबाव नहीं है। हाँ, एक एक दबाव मुझे दिख रही है, ये लगभग इनका, ये देख लो, ये लगभग फोर्टी फोर्टी टू के अराउंड एक दबाव है। वो आप देखो एक बिंदा टाइप का बना होगा, वो जो मतलब एक नहीं होता डॉट टाइप का, तो वो दबाव है हल्का सा कि कोई दबाव हल्का आएगा तो उसको इतना कोई टेंशन नहीं है, माइंड रेखा काफ़ी प्रबल है तो उसको वो झेल लेंगे आराम से।
फिर इनके हार्ट लाइन तो बहुत ही अच्छी है, एकदम देखो कितनी अच्छी है। हाँ, कुछ ऐसे ब्रांच खुले हुए हैं हार्ट लाइन में, तो ये ब्रांच दर्शाती है कि टेंशन्स तो आएंगे, लेकिन ऐसे लोग इतनी प्रबल डिस्टेंस बनी हुई माइंड रेखा हार्ट रेखा के बीच ना, ऐसे लोग उस टेंशन को नज़रअंदाज करते हुए जीवन में आगे बढ़ जाएंगे। इतना आप समझ लो, इतने बैलेंस्ड होंगे ऐसे लोग। ऐसे लोग की पर्सनैलिटी जो होती है ना, काफ़ी बैलेंस्ड पर्सनैलिटी इंडिकेट करती है, काफ़ी बैलेंस्ड पर्सनैलिटी। फिर इनके पाम पे मैं देखूँ तो इनके भाग्य रेखा को, तो इनकी भाग्य रेखा चंद्र से चली है। हाँ, कुछ कुछ समय डिस्टर्बेंस था भाग्य रेखा में, जैसे एक डिस्टर्बेंस था आपको इस समय दिख रहा है इक्कीस वर्ष की आयु में, फिर एक लगभग चौबीस पच्चीस वर्ष की आयु में, फिर एकदम क्लियर चली। तो और एक एक्स, एक जो इनका लाइफ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ एक चीज़, ये लगभग एज है लगभग इनकी थर्टी एट के अराउंड। तो यहाँ पर मैंने पहले ही बताया, तो ये घर, घर मकान खरीदने की इंडिकेशन है। तो जब ऐसी कोई पतली लक लाइन चली तो इनको ऐसा होता होगा ना, कभी कभार बहुत साथ मिल गया, कभी कभार नहीं के बराबर मिला। तो ये आगे रेखा प्रबल मैं नहीं मानता, इस लगभग ये एज थी। हाँ, थर्टी वन में भी कुछ एक अच्छे योग बन रहे थे इनके पाम पे, ठीक है, इस क्योंकि ये भाग्य रेखा आप देख लो, ये लगभग यहाँ से चली है, ठीक चली है। लेकिन इनके लाइफ में जो और जो पहले की भाग्य रेखा थी उसमें थोड़ी बहुत मुझे डाउट है, इस प्रकार की डाउट है कि कभी कभार इनको साथ मिलता होगा, कभी नहीं मिलता होगा, मतलब इतना आता होगा ये खा पी ले लेकिन बचा नहीं पाते होंगे, ये एक चीज़ थी, ठीक है। लेकिन उसके बाद जो इनकी भाग्य रेखा चली है ना, अब जो इनकी भाग्य रेखा चली है, ये एक्सपेंस कर लिया, ये थर्टी एट के अराउंड ये एक्सपेंस इनका दिख रहा था। इसके बाद जो कंटिन्यू अच्छी भाग्य रेखा चली है, दोहरी भाग्य रेखा बन के गई है सूर्य पर्वत की तरफ। तो ये जो एक पूछे थे कि विदेश से कुछ संबंध आने की संभावनाएं हैं, तो जी हाँ, जरूर दिख रहे हैं आपके पाम पर विदेश से संबंध आने, क्योंकि अगर सूर्य की तरफ भाग्य रेखा बैंड कर जाए तो विदेश से संबंध आने के प्रबल संभावना है। तो इनका लाइफ का क्वेश्चन भी था, आएगा जीवन कब से अच्छा होगा। तो मेरे अकॉर्डिंगली आपका जीवन फोर्टी के अराउंड से ठीक मुझे दिख रहा है, अच्छा दिख रहा है। और एक एक्सपेंस आप और करोगे, लगभग फोर्टी सिक्स के अराउंड एक एक्सपेंस आपकी और दिख रही है भाग्य रेखा से, फिर कंटिन्यू अच्छी चली है। और कुछ प्रॉपर्टी के भी योग आ रहे हैं, जैसे ये ट्रायंगल बन गई, ये प्रॉपर्टी के योग इंडिकेट करती है। फिर ये आप देखो एक स्क्वायर भी बन रहा है, ये भी कहीं ना कहीं प्रॉपर्टी का इंडिकेट करता है। प्रॉपर्टी ऐसे लोग अपने लाइफ में बनाते हैं। तो दो तीन घर के योग आपके पाम पे दिख रहे हैं, आप वो कर सकते हो अपने लाइफ में। फिर अब इनके पाम पे बात करूँ तो इनके सूर्य रेखा को, तो जो ऐसी भाग्य रेखा है ना, तो ये कम दिखने वाली भाग्य रेखा है, तो इसका फल कभी मिलता है कभी नहीं मिलता है, क्योंकि इसमें स्ट्रेंथ नहीं है। स्ट्रेंथ नहीं रहने के बाद जो आप एक्सपेक्ट करोगे, जो आपके एक्सपेक्टेशंस होंगे, उसका फुलफिल आप नहीं कर पाओगे, मतलब उतने पैसे आपके पास नहीं आएंगे। फिर उसके बाद मैं देखूँ, हाँ, इसके बाद जो इनकी भाग्य रेखा चली है काफ़ी अच्छी चली है, जो बहुत प्रबल अवस्था में दिख रही है। उनके बाद मैं देखूँ तो इनके सूर्य रेखा को, तो एक पैतृक संपत्ति की तरफ से सूर्य रेखा निकली। तो जब ऐसी कोई सूर्य रेखा निकले पैतृक संपत्ति की तरफ से, ऐसे लोग को जमीन जायदाद का सुख अच्छा मिलता है, पैतृक सुख का भी काफ़ी अच्छा इनको भोग विलास जीवन में कर पाते हैं। पैतृक संपत्ति भी इनकी एक रुपया ही नहीं, लेकिन इनको हासिल होती है और इसका इनको जीवन भर साथ मिलता है।
एक सूर्य रेखा बनी है, देखिए सीधी सूर्य रेखा बनी है, लेकिन ये बीच से हल्की सी जो ना आपको कटी कटी है, तो ऐसे सूर्य रेखा जब कटी ना तो ये क्या रिप्रेजेंट करती है, एक कोई सीधी लाइन है, एक कोई सीधा रास्ता है, बीच से कट गई, तो मतलब रास्ते पर चल रहे हो लेकिन कोई ऐसी दिक्कतें आ गई रास्ते पर कि कहीं ना कहीं कुछ अड़चने लग गई, तो इनके साथ ये होता होगा, ठीक है। अब कोई बोल देगा कि ये सूर्य रेखा कट गई है तो आप कुछ कर ही नहीं पाओगे, ऐसा कुछ नहीं होता। ये पार्टिकुलरली फेज में एक टेंशन दिखाता है। तो ये जो आपका फेज है, ये सूर्य रेखा का फेज लगभग पचास इक्यावन के आसपास है, ये जो भी बन रही है सूर्य रेखा, ठीक है। तो उस समय हो सकता है कि कहीं चल रहे हो आप तो कहीं किसी प्रकार की आपको टेंशन आ गई जिससे आपका कुछ लॉस हो गया, या फिर कहीं आप कोई काम करना स्टार्ट किए तो नहीं होता कभी मैं कुछ कर रहा हूँ तो कुछ लॉस हो गया, कुछ मानहानि के दावा लग गया, मतलब कुछ ऐसे इल्ज़ाम लग गए कि आपका वो काम छूट गया आपसे। तो ये होता है कि जब चलते चलते कोई रुकावटें जीवन में दिख रही है ऐसे सूर्य रेखा की वजह से। तो इनके पाम पे कोई मनी ट्रायंगल नहीं है, जब मनी ट्रायंगल पाम पे नहीं बने तो ये हंड्रेड कोई ग्रेटर ट्रायंगल नहीं है, तो जब ग्रेटर ट्रायंगल नहीं बने इनके कोई किसी के भी पाम पे, ग्रेटर ट्रायंगल यहाँ से बनता है। तो एक छोटी सी ग्रेटर ट्रायंगल की आकृति दिख रही है जो राहु लाइन से बनी है, तो इसको मैं ग्रेटर ट्रायंगल नहीं मानूंगा, ठीक है। तो उसके बाद इनके पाम पे आप देखो तो किसी का प्रश्न था कि ये राहु लाइन से भी तो ग्रेटर ट्रायंगल बन सकता है, तो मैंने कहा नहीं, इससे ग्रेटर ट्रायंगल नहीं बनता। जीवन रेखा से निकलने वाली या निकले कहीं से भी जो प्रोग्रेस लाइन है उस वो अगर सीधी हो जाए तो एक ट्रायंगल नुमा आकृति बनाती है, उसको मैं ग्रेटर ट्रायंगल कहता हूँ। तो ट्रायंगल नहीं रहने के बाद थोड़ा सा पैसे जमा करने में इंसान को थोड़ी तकलीफें आती है, और एक मनी ट्रायंगल हल्का सा मुझे लग रहा है, लेकिन ये पूर्ण नहीं है, तो इसका भी मैं विचार नहीं करूँगा। तो इनके पाम पर मनी ट्रायंगल नहीं है तो इसका साइड इफेक्ट ये होगा कि ये पैसे तो आएंगे लेकिन खर्च के पैमाने ज़्यादा रहेंगे, ये जमा नहीं कर पाएंगे। आप हमेशा पूछोगे ना कि आपके अकाउंट में कितने, तो बोले कुछ नहीं है, लेकिन कुछ काम आ जाए तो उस काम होने की संभावनाएं प्रबल दिख रही है, चूँकि भाग्य रेखा लक लाइन की वजह से। तो इनका जो मेजर क्वेश्चन था, और हाँ एक चीज़ मैं भूल गया, इनके थंब को, इनका थंब मुझे काफ़ी प्रभावित किया। मतलब आप देखो फर्स्ट फैलेंज कितना चपटा है, तो ऐसे इंसान काफ़ी ज़्यादा, ऐसे इंसान की जो व्हील पावर होती है काफ़ी स्ट्रांग होती है, व्हील पावर तर्क शक्ति काफ़ी अच्छी होती है, काफ़ी अच्छी, क्योंकि तर्क शक्ति जो दिख रही है इनकी इच्छा शक्ति भी दिख रही है, जो व्हील पावर और इच्छा शक्ति काफ़ी स्ट्रांग इच्छा शक्ति, इच्छा के होते हैं। चपटी होने के बाद क्या होता है, स्क्वायर जब बन जाए थंब किसी का भी तो हंड्रेड परसेंट समझ लो ऐसे लोग अपने इच्छा शक्ति के दम पे बहुत कुछ लाइफ में करते हैं, बहुत कुछ। फिर सेकंड जो है इनकी लॉजिकल पावर, ठीक है, आप देखो नहीं, सेकंड इनकी डिजायर्स की पर्सनैलिटी जो है, डिजायरेबल पर्सनैलिटी जो है, ठीक है, वो जो डिजायर डिजायर्स की लाइन है इनके पाम पे कुछ पूर्ण बनी हुई है, तो ऐसे लोग कंफर्म हंड्रेड परसेंट डिजायरेबल होते हैं, उनको डिजायर्स चाहिए अपने लाइफ में, कुछ उम्दा डिजायर्स चाहिए। लेकिन एक चीज़ मैं आपको दिखाना चाहूँगा ये थंब से कि सेकंड फैलेंजेस की मार्शल नहीं है, तो वैसे अवस्था में ऐसे कर्व भी ले ली है, तो वैसे अवस्था में ऐसे लोग अपने सम्मान की रक्षा नहीं कर सकते। कभी कभार इनको लाइफ में भी ऐसा फेस का सामना करना पड़ता होगा कि उन लोग को सर झुका के जाना पड़े, मतलब अपने सम्मान की रक्षा करने में ऐसे लोग थोड़े से परेशान रहते हैं, मतलब नहीं कर पाते।
लेकिन तर्क शक्ति की बात करूँ तो वो काफ़ी अच्छी होती है और डिज़ायर्स की लाइन है, डिज़ायरेबल पर्सनैलिटी रहेगी, क्योंकि तर्क शक्ति जो और इच्छा शक्ति जो मुझे फर्स्ट बैलेंस से दिख रही है वो काफ़ी अच्छी दिख रही है, ठीक है, थंब से। अब इनका जो मेजर क्वेश्चन था उसके विषय में बताऊँ। इनका जो मेजर क्वेश्चन था ये था कि मैं किसका बिजनेस करूँ, तो गारमेंट्स का बिजनेस आपके पास पे अच्छी दिख रही है। सेकेंडली अगर आप चाहो तो आप कपड़ों का भी बिजनेस कर सकते हो, वो भी काफ़ी अच्छा रहेगा आपके लिए और स्थितियाँ आपकी सुधरेंगी। उनचालीस वर्ष की आयु से सुधरने की धीरे धीरे संभावना है और लक लाइन में भी कुछ अच्छे इंडिकेशंस है। एक घर की और योग बन रही है इनके पास पे लगभग, जैसा मैंने बताया चौवालीस पैंतालीस के अराउंड, वो भी अच्छे खासे दिख रहे हैं। और आपके फॉरेन के भी योग बन रहे हैं, वो अगर ये प्रबल हो जाए तो ये हंड्रेड परसेंट दिखाते हैं कैसे लोग फॉरेन से ताल्लुकात इनके ज़रूर आते हैं। और एक आप देखो तो लास्ट पीरियड में भाग्य रेखा बृहस्पति की तरफ बैंड की है, तो इनका जीवन का लास्ट पीरियड अच्छा रहेगा और कुछ मनी एंटीना भी बनने की संभावनाएं दिख रही है। तो लास्ट पीरियड में पैसे कमाने के अच्छे खासे स्थिति इनके पाम पे दिख रही है, ठीक है। तो आई होप हमने इनके क्वेश्चन का आंसर किया हो। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब जरूर करें। अगर आप हमसे पर्सनली परामर्श लेना चाहते हैं तो आप हमारा नंबर आपको व्हाट्सएप पे मिल जाए, डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा हमारा व्हाट्सएप नंबर, आप उससे संपर्क कर सकते हैं और हमसे परामर्श ले सकते हैं। धन्यवाद।